देखेंगे रामायण से संबंधित सामान्य ज्ञान। तो कुछ क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि रामायण में मतलब उनसे संबंधित क्या-क्या हुआ था। तो जीके रिलेटेड टू रामायण। तो पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि रामायण के कुल कितने अध्याय हैं। तो रामायण जो है उसमें कितने अध्याय हैं? पाँच, सात, नौ या ग्यारह। तो कितने अध्याय हैं रामायण में? रामायण में कुल सात अध्याय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण जिस युग से संबंधित है उसका क्या नाम है? तो रामायण कौन से युग से संबंधित है? सतयुग, त्रेता, द्वापर या फिर कलयुग से? तो त्रेता युग से रामायण संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर आपको पता है कि महाभारत किससे संबंधित है तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट है, महर्षि वाल्मीकि का बचपन का नाम क्या था? तो जो महर्षि वाल्मीकि थे उनका बचपन का नाम क्या था? तो क्या नाम था उनका बचपन का? रत्नाकर, रत्नाभ, रत्नसेन, रत्नेश। तो इन चारों में से ऑप्शन ए सही है, रत्नाकर महर्षि वाल्मीकि का बचपन का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र मंथन से प्राप्त उस हाथी का नाम था जो स्वर्ण वर्ण का था। स्व सॉरी स्वर्ण नहीं, श्वेत वर्ण का था। सफ़ेद रंग का हाथी जो था जो समुद्र मंथन के बाद आया था, आ, उसका नाम क्या था? तो इन चारों में से बताइए क्या नाम था उसका? उसका नाम था ऐरावत। डी इसका सही आंसर है, ऐरावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री राम को लक्ष्मण के प्राण बचाने के लिए संजीवनी बूटी का रहस्य किस वैद्य ने बताया? तो किस वैद्य ने बताया था संजीवनी बूटी का रहस्य? तो देखिए क्या है इसका आंसर, उस वैद्य का हमें इसमें बताना है कि उस वैद्य का क्या नाम था जिसने संजीवनी बूटी का रहस्य बताया था लक्ष्मण को बचाने के लिए। तो इसका आंसर है सुषेण। सुषेण जो था उसने बताया था संजीवनी बूटी का रहस्य कि संजीवनी बूटी अगर ले आओगे तो फिर लक्ष्मण की जान बच जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें है, पूछा गया है अहल्या के पति का क्या नाम था? तो जो अहल्या हैं उनके पति का क्या नाम था? अहल्या के पति का नाम था ऋषि गौतम। डी इसका आंसर हो जाएगा। अहल्या के पति का क्या नाम था? अहल्या के जो पति थे उनका नाम था गौतम ऋषि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम भक्त हनुमान के पुत्र का क्या नाम है? तो राम भक्त हनुमान वो तो भाई ब्रह्मचारी थे, उनके पुत्र का नाम तो एक कहानी है कि उनका पसीना गिर गया था, उससे एक पुत्र की उत्पत्ति हुई थी, है ना। तो इसका जो आंसर है वो है मकर ध्वज। मकर ध्वज राम भक्त हनुमान के पुत्र का नाम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, लक्ष्मण को नागपाश नागपाश से मुक्ति किस मुक्त किसने किया था? तो नागपाश जो है उन पर एक तीर छोड़ करके एक हथियार था उस समय, तो उसको मुक्त की कैसे मिली थी? मतलब उन पे बंध गया थे नाग आकर के चारों तरफ से लक्ष्मण के, तो वो किस तरीके से नागपाश से मुक्त की हुए थे, किसने किया था? तो गरुड़ ने किया था कि गरुड़ सांप को मार देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम को वनवास देने की प्रेरणा कैकेयी को किससे मिली थी? तो भाई इसका आंसर तो सबको पता होगा, मंथरा ने कान भरे थे कैकेयी के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हनुमान ने अशोक वाटिका में सीता को किस वृक्ष के नीचे बैठा देखा? तो हनुमान ने किस वृक्ष के नीचे बैठा हुआ देखा था माता सीता को? तो इसका आंसर है शिंशाप, शिंशपा वृक्ष के नीचे। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघनाथ का दूसरा नाम क्या था? तो मेघनाथ का दूसरा नाम उस पर रखा गया था जिसको उसने हराया था। तो मेघनाथ ने किसको हराया था? इंद्र को। तो इसलिए मेघनाथ को इंद्रजीत भी कहते थे। नेक्स्ट है, राम और लक्ष्मण के आश्रमों की रक्षा करने के लिए वन में कौन से ब्रह्म ऋषि ले गए थे? तो कौन कौन से ब्रह्म ऋषि ले गए थे राम और लक्ष्मण को? तो इसका आंसर है विश्वामित्र लेकर के गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मथुरापुरी नगरी की स्थापना किसने की थी? तो किसने करी थी मथुरापुरी की स्थापना? शत्रुघ्न ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस सरोवर का नाम था जो एक योजन लंबा तथा इतना ही चौड़ा था। तो एक योजन लंबा और एक योजन चौड़ा कौन सा था? तो इसका आंसर है पंचापसर था। नेक्स्ट है, रावण ने वानरों के राजा सुग्रीव के पास अपने किस दूत आ, किसे अपना दूत बनाकर भेजा था? तो रावण ने किसे अपना दूत बना करके भेजा था? तो इसका आंसर है शुक। तो कुछ हम लोगों ने रामायण से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे, आपके कितने सही हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके के वीडियोस आपको और देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.